हेलो गाइस, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। फाइनली गाइस, आज का जो वीडियो है ये हिंदी शिक्षण का है। हिंदी शिक्षण के उन प्रश्नों का जिक्र कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। आ सकते हैं का मतलब है कि जितने क्वेश्चंस मैं यहाँ बता रहा हूँ, अगर आप इतने पढ़ के जाते हैं तो शत प्रतिशत डन है, अपने एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चनों को रिप्लाई करके आओगे। मतलब वो सारे क्वेश्चन जो आपके एग्ज़ाम में आएंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। ये दावा है, ये आप पढ़ के जाइएगा क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस हैं, ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम ओरिएंटेड हैं। गाइस, इन क्वेश्चनों का अगर आप चाहते हैं कि प्रॉपरली आपको नोट्स भी मिल जाए, प्रॉपर तरीके से आपने एग्जाम के लिए तैयारी कर पाएँ, तो आप सभी लोग हमारा एप्लीकेशन भी है let's easy to learn, उसे डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से। उसका लिंक हम आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाके आप एनरोल्ड होकर तैयारी कर सकते हैं। चलिए गाइस, हम बात कर लेते हैं हिंदी शिक्षण में कौन कौन से क्वेश्चन है। मैंने यूनिट वाइज लिख रखा है। जैसे अगर हम यूनिट फर्स्ट की बात करें, यहाँ पर जो हमारा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है वो यही है कि भाषा से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। भाषा की प्रकृति एवं विशेषताओं का वर्णन कीजिए। भाषा की आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। दूसरा क्वेश्चन है, मातृभाषा से आप क्या समझते हैं। मातृभाषा का ज्ञान ही बालक के संपूर्ण जीवन की उन्नति का आधार है, इस कथन का सोदाहरण स्पष्ट कीजिए। गाइज, ये बात डन है कि इन दोनों क्वेश्चनों में से एक लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। लॉन्ग टाइप तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, उसके बाद भी दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपको शॉर्ट में भी देखने को मिलेगा। यानी ये दो क्वेश्चन आप जरूर तैयार करके जाइएगा, एक अच्छा नंबर आपको एक क्वेश्चन देगा। लॉन्ग टाइप में एक क्वेश्चन आपको दोनों में से हंड्रेड वन परसेंट देखने को मिल जाएगा। गाइस, हम यूनिट सेकंड में आएंगे तो यूनिट सेकंड में यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर हिंदी भाषा के शिक्षण का उद्देश्य का वर्णन कीजिए। दूसरा है, मातृभाषा एवं विदेशी भाषा में क्या अंतर है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी खास तौर पे ध्यान दीजिएगा। द्वितीय भाषा, यहाँ पर द्वितीय प्रॉपर नहीं लिखा है बट यह है द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी शिक्षण के उद्देश्य को बताइए। ये आपके सेकंड यूनिट के तीन ही क्वेश्चन थे। आप देख पा रहे हैं ज़्यादा क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं लिखा है, हर एक यूनिट से दो तीन पाँच प्रश्न इतने ही मिलेंगे आपको। यूनिट थर्ड की बात करेंगे गाइस, तो यहाँ पर जो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भाषा एक प्रयोग कौशल है, इस पर निबंध लिखिए। दूसरा है, श्रवण दक्षता एवं श्रवण कौशल का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तीसरा है, वाचन कौशल, लेखन कौशल वा और एक पाठन कौशल होगा। यहाँ फिर से वाचन कौशल लिख उठा, इसे मत देखिएगा। वाचन कौशल है, लेखन कौशल और पठन कौशल है, ये तीन चीज़ें होती हैं। तीनों कौशलों में से कोई एक कौशल आपको लॉन्ग टाइप में नहीं, जो आपका शॉर्ट टाइप का क्वेश्चन होगा वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। तीनों कौशल को जरूर पढ़ के जाना। अगला है, सूक्ष्म शिक्षण विधि का वर्णन कीजिए। प्रस्तावना कौशल तथा व्याख्या कौशल विकास हेतु पठन सूचना पाठ योजन तैयार कीजिए।
गाइस इस बात को भी ध्यान देना, यहाँ पर दो क्वेश्चन तैयार हो रहा है कि एक प्रस्तावना कौशल हेतु सूचना पाठ्य योजना तैयार कीजिए और दूसरा है व्याख्या कौशल विकास हेतु सूचना पाठ्य योजना तैयार कीजिए। ठीक है, ठीक है, दो क्वेश्चन है। अब जैसे आपने वाचन कौशल, लेखन कौशल, पाठन कौशल पढ़ा, तो वहाँ आपसे अंतर का भी क्वेश्चन हो सकता है कि वाचन कौशल और लेखन कौशल में अंतर क्या है। इस तरीके से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, या प्रस्तावना कौशल या व्याख्या कौशल में अंतर क्या है, तो इनके बारे में आपको पढ़ के जाना है। और उद्दीपन परिवर्तन कौशल जरूर पढ़ के जाइएगा, यह भी आपका एक खास और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने उन्हीं क्वेश्चनों को लिखा है जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर्थ की बात करें, काव्य शिक्षण के प्रमुख उद्देश्य क्या है। कविता के शिक्षण करते समय अपनाया जाने वाली सोपान, सोपान मतलब विधियां कौन-कौन सी हैं। माध्यमिक स्तर पर कविता का सोपान करने हेतु किस प्रणाली का अपनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, द्रुत पाठ से क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान देना। और पाठ्य योजना को भी बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते हैं। वहीं पर इकाई योजना जो है ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गाइज यहाँ पर जितने क्वेश्चन लिखे हैं, गद्य शिक्षण एवं पद्य शिक्षण है, प्रशिक्षण नहीं है, पद्य शिक्षण है, के महत्व को समझाइए और इनका अंतर आ सकता है, इनका अंतर पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, आप जरूर पढ़ के जाइएगा। यूनिट फिफ्थ है गाइज, जहाँ पर क्वेश्चन है सहायक साधन से आप क्या समझते हैं, हिंदी शिक्षण, हिंदी भाषा शिक्षण की कौन-कौन से विभिन्न सहायक शिक्षण साधन हैं जिनका प्रयोग किया जा सकता है, स्पष्ट कीजिए। यही एक सिंगल क्वेश्चन था। यूनिट सिक्स की बात करेंगे, मूल्यांकन का अर्थ स्पष्ट कीजिए, उद्देश्य और महत्व को स्पष्ट विवेचना कीजिए, अनुसंधान का से आप क्या समझते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर गिने चुने क्वेश्चन, दो क्वेश्चन ऐसे ही आपके दो चार पाँच छः मतलब पूरा टोटल मिला के आपके पंद्रह से बीस क्वेश्चन के अंदर ही सारे क्वेश्चन हैं। क्वेश्चन अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं गाइस तो ये डन है, आप बहुत अच्छा करके आएंगे। बुक्स नहीं है, नोट्स नहीं है तो आप बिल्कुल देर ना करें, कंप्लीट नोट्स और वीडियोस आपको मिल जाएंगे। करना कुछ नहीं है, बस डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से जाके हमारा application let's easy to learn, जहां पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो गाइज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। जय हिंद।